हलो प्रेंड्स आज मैं आपको ट्रैडिशनल कुर्गी स्टायल दिखाऊंगी जो कुर्ग के लोग पैंते हैं नॉर्मली कुर्गी स्टायल की जो साड़ी का मिटर है वो 4 मिटर होता है पर अपन ये साड़ी के उपर पैनेंगे तो ये अपना 5.5 मीटर रहता है तो देखेगा किस तरह से पैनाना है, सबसे पहले तो पीछे से स्टार्ट करना है, कुर्गी स्टाइल में, one and a half meter आपको राउंड लेना है, जैसे ये पीछे से मैंने चालू किया, ये आगया ही, फिर एक और राउंड लेना है, तच, तच तच तफ्लोर और देखिये, ये मैंने एक राउंड, डेर राउंड लिया है, one and a half round, उसके बाद आपको मापना है, ये देखे किस तरह से होएगा, ये कुर्गी स्टाइल इस तरह से करके, आपको ये लेके ऐसे आना है, ऐसे आना है, थोड़ा सा पोर्शन वो बहार रहता है, तो इतना माप ले लिया है, उसके उपर में थोड़ा सा एक क्लिप डाल दूंगी, तो अपने को मेजर्मेंट के लिए अच्छा रहता है, या तो आप पिन लगा सकते हो, तो एक मार्क हो जाता है, अपने को अभी प्लीट्स लेना है पीछे, इसमें प्लीट्स थोड़ी जादा आती है, क्योंकि अपनी 5 मिटर्स का सारी है, कुर्गी होगी तो 4 मिटर के होती है, तो जादा प्लीट्स नहीं आती है, यह मैं प्लीट्स ले रही हूँ, देखिये, काफी करेंगे यह टिपिकल कुर्गी स्टाइल है थोड़ा हिप्स के यह बाजु रखेंगे प्लीट को और अंदर टक कर देंगे एक प्लीट निकाल दे हूं वापस उसको रीड्यू करते हूं यह मैंने पूरा प्लीट बना दिया पीछे पींज से आपको सिक्यूर करना है तो आप पिंज से भी उसको सिक्यूर कर सकते हैं अभी इसको सैट करेंगे पीछे से पूरा सैट हो गई है प्लीट इसके बाद आपको यहां से स्क्वैर लेना है देखिए और अच्छे से छोटी बीच छोटी पींज डालना है इधर पिंज डाल दिया एक इधर पीन आएगा बराबर देखेंगे के बाद आपको इधर भी वापस एक पीन डालना है इसमें ट्यूब लोग पेनेंगे तो अच्छा लगेगा और देखिए इसको इस तरह से आएगा देखिए यहां से आके इधर पीन लगाएंगे या तो यह देखिए यहां से एक पीन लगाएंगे और यह पूर्शन नॉर्मली उनका खुलना रहता है देयार कीपिंग ओपन और देखिए यह पूरा ट्रेडिशनल ट्रेडिशनल लुक है और इस कुर्गी स्टाइल का आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया होगा जरूर लाइक करियेगा सब्सक्राइब करियेगा थैंक यू सो मच